maharashtra में इन दिनों एक आईएएस अधिकारी की खूब चर्चा हो रही है और इनका नाम है pooja khedkar, जो कि पुणे में Trainee IAS थी। pooja khedkar का नाम तब चर्चा में आया था जब उनकी तरह तरह की वीआईपी डिमांड से उनके अधिकारी परेशान हो गए। पुणे में प्रोबेशन के दौरान pooja khedkar ने इतने नखरे दिखाए, आरोप लग रहा है कि जो सीनियर आईएएस अधिकारी भी नहीं दिखाते। इसी के बाद पुणे के कलेक्टर ने उनके ट्रांसफर के लिए लेटर तक लिख दिया। लेकिन अब Trainee ias pooja khedkar नई मुसीबत में फंसती दिख रही। उनके ऊपर फर्जी तरीके से आईएएस बनने का आरोप लगाए, जिसकी रिपोर्ट दिल्ली में प्रधानमंत्री कार्यालय ने भी मांग ली है। pooja khedkar पर क्या गंभीर आरोप लग रहे हैं वो भी बताऊंगा, लेकिन पहले देखिए कि pooja khedkar का नाम मुंबई से लेकर दिल्ली तक क्यों चर्चा में आया। असल में आईएएस बनने के बाद pooja khedkar को पुणे में सहायक कलेक्टर के तौर पर तैनात किया गया, लेकिन आरोप है कि Trainee IAS होने के बावजूद उन्होंने तरह तरह की डिमांड शुरू कर दी। कहा जा रहा है कि सबसे पहले pooja khedkar ने ऑडी कार के लिए वीआईपी नंबर की डिमांड कर दी। यह ऑडी कार उन्हें एक ठेकेदार ने दी थी कहा जा रहा है, और नियमों के मुताबिक किसी अधिकारी को ठेकेदार की गाड़ी इस्तेमाल करने की अनुमति ही नहीं है। लेकिन pooja khedkar ने नियमों को ताक पर रख दिया। उन्होंने न सिर्फ कार पर वीआईपी नंबर प्लेट लगवाई, बल्कि कार पर maharashtra सरकार भी लिखवाया और लाल बत्ती भी लगाई। ये दोनों काम कोई भी अधिकारी अपनी निजी गाड़ी में नहीं कर सकता। pooja khedkar ने कलेक्टर ऑफिस में खुद के लिए अलग कैबिन की भी मांग कर दी। इसके अलावा पर्सनल स्टाफ और सरकारी गाड़ी की भी डिमांड हुई। नियमों के मुताबिक Trainee IAS को कैबिन, अलग स्टाफ और सरकारी गाड़ी नहीं मिलते हैं। वहीं pooja khedkar की पहली पोस्टिंग भी पुणे की गई, जो कि उनका गृहनगर है, जबकि नियमों के मुताबिक किसी भी आईएएस की पहली पोस्टिंग उसके गृहनगर में नहीं की जा सकती। pooja khedkar की इस तरह की डिमांड से पुणे के कलेक्टर इतना तंग आ गए कि उन्होंने चीफ सेक्रेटरी को लेटर लिख दिया, जिसके बाद pooja khedkar का ट्रांसफर पुणे से वाशिम में कर दिया। लेकिन ट्रांसफर हो जाने के बाद भी pooja khedkar के तेवर नहीं बदले। pooja khedkar ने क्या कहा वो सुनिए, उसके बाद बताऊंगा कि नखरे दिखाने वाली आईएएस अब कौन सी नई मुसीबत में फंस गई।
I'm not authorized to speak anything right now, so I cannot comment on this.
नाही मॅम, आज आपण जॉईन करणार आहात?
Please. Oh, I'm very happy to join in Washim district and I'm looking forward to working in it.
pooja khedkar को यह पता है कि वो बोल नहीं सकती इस दौरान, लेकिन और क्या क्या नहीं कर सकती है नहीं पता था शायद, और किए जा रही थी। pooja khedkar जिस ऑडी कार का इस्तेमाल कर रही थी उसकी तस्वीर भी सामने आई है। इस ऑडी कार पर वीआईपी नंबर प्लेट लगी हुई दिख रही है, बड़ा बड़ा maharashtra सरकार लिखा हुआ है और कार पर लाल बत्ती भी लगी है, जबकि नियम के मुताबिक निजी गाड़ी पर कोई भी अधिकारी इस तरह से ना तो maharashtra सरकार लिखवा सकता है और ना ही लाल बत्ती लगा सकता है।
pooja khedkar की शिकायत के बाद उनका सिर्फ ट्रांसफर ही नहीं हुआ, बल्कि उनके खिलाफ जांच भी शुरू हो गई। पुणे पुलिस pooja khedkar के घर पहुंची, जहां ऑडी कार की जांच की गई। एक तरफ ias pooja khedkar के खिलाफ एक्शन हो रहा है और अब कई खुलासे भी हो रहे हैं। अब तो pooja khedkar के आईएएस में सिलेक्शन पर भी सवाल उठ रहे हैं। pooja khedkar ने 2022 में यूपीएससी का एग्जाम पास किया था, तब उनकी रैंक 821 आई थी और ओबीसी कोटे की वजह से pooja khedkar को आईएएस का रैंक मिल गया। लेकिन अब जो जांच हो रही है उसमें चौंकाने वाले खुलासे हो रहे हैं। आरोप है कि पूजा ने सिविल सेवा एग्जाम के लिए खुद को नॉन क्रीमी ओबीसी कैंडिडेट बताया था, लेकिन जांच में पता चला है कि उनके परिवार के पास करोड़ों की संपत्ति है। pooja khedkar के पिता और दादा भी प्रशासनिक अधिकारी थे। उनके पिता ने इसी साल लोकसभा का चुनाव भी लड़ा था। चुनावी हलफनामे में pooja khedkar के पिता ने 40 करोड़ से ज्यादा की संपत्ति बताई थी। एक रिपोर्ट के मुताबिक खुद pooja khedkar के पास 17 करोड़ रुपए की संपत्ति है। ऐसे में वो और उनका परिवार कैसे ओबीसी की नॉन क्रीमी लेयर में आ सकता है भाई? क्योंकि नॉन क्रीमी लेयर प्रमाण पत्र उन लोगों को ही मिलता है जिनकी सालाना कमाई 8 लाख रुपए से भी कम होती है। यानी साफ है कि pooja khedkar के ओबीसी सर्टिफिकेट में कुछ तो खेल है। कुछ इसी तरह का घालमेल उनके मेडिकल सर्टिफिकेट पर भी आरोप लग रहे हैं कि हुआ है। आरोप के मुताबिक pooja khedkar ने यूपीएससी को सौंपे हलफनामे में खुद के दृष्टिबाधित और मानसिक रूप से बीमार होने का दावा किया था। अब pooja khedkar पर दिव्यांग सर्टिफिकेट का इस्तेमाल करके विशेष रियायत हासिल करने का आरोप भी लग रहा है। इसी दिव्यांग सर्टिफिकेट के आधार पर pooja khedkar को 821 रैंक आने के बाद भी आईएएस बना दिया गया। दरअसल सर्टिफिकेट के वेरिफिकेशन के लिए pooja khedkar को एम्स में 6 बार बुलाया गया, लेकिन वो आई ही नहीं। pooja khedkar ने कभी कोरोना का हवाला दिया, कभी प्राइवेट लैब की test report central administrative tribunal को भेज दी। अब यूपीएससी ने पूजा की रिपोर्ट को रिजेक्ट कर दिया है और सेंट्रल एडमिनिस्ट्रेटिव ट्रिब्यूनल ने में उनके सर्टिफिकेट को चुनौती भी दी है। सवाल इसलिए भी उठ रहे हैं क्योंकि pooja khedkar एक तरफ खुद को सर्जन बताती हैं और अगर उनकी आंखों में परेशानी है, उन्हें देखने में इतनी ही परेशानी है, तो वो सर्जन कैसे बन गई, किसी का ऑपरेशन कैसे कर पा रही थी? यानी pooja khedkar के मामले की अब जांच तेजी से हो रही है। केंद्र ने इस मामले में बाकायदा एक कमेटी बना दी है जो 2 हफ्तों में रिपोर्ट देगी। यह जांच जरूरी भी थी क्योंकि यह अपने आप में ही गजब मामला है कि कम नंबर होने के बावजूद पूजा को आईएएस कैडर मिल गया। कैसे करोड़ों की प्रॉपर्टी होने के बावजूद ओबीसी सर्टिफिकेट लगाकर फायदा लिया गया, कैसे दिव्यांग सर्टिफिकेट लगाकर फायदा लिया गया, लेकिन मेडिकल जांच को बार बार टाला गया। और इस तरह से आईएएस बनकर एक रसूखदार और अमीर परिवार की pooja khedkar ने आईएएस बनते ही वीआईपी डिमांड भी करनी शुरू कर दी, जिसमें निजी ऑडी कार में लाल बत्ती लगवाने से लेकर दूसरे अधिकारी के चैम्बर पर कब्जा कर लेना और अपनी नेम प्लेट लगा देने जैसी हरकतें शामिल हैं, जिसकी वजह से pooja khedkar का यह पूरा मामला सामने आया।
यानी जब कोई व्यक्ति आईएएस बनता है तो उस पर ऐसी जिम्मेदारियां आती हैं जो समाज के लिए एक नजीर बन सकती है कि भाई देखो किस तरह से आईएएस अधिकारी काम कर रहा है। लोग आईएएस अधिकारी को बड़े रिस्पेक्ट से देखते हैं, लेकिन pooja khedkar का मामला जब से सामने आया है, देश भर में उनकी चर्चा तारीफ के तौर पे नहीं हो रही, सवाल ही सवाल खड़े हो रहे हैं।